जय हिंद साथियों, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है दोस्तों बिहार शिक्षक नियोजन को लेकर और प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सर के द्वारा ये लेटर जो है अभी अभी जो है जारी किया गया है, जिसमें सिक्स टू एट और वन टू फाइव जिसमें चौरानवे हज़ार शिक्षकों की बहाली होनी है, उसी को लेकर एक लेटर जो है अभी अभी पोस्ट किया गया है, यानी जारी किया गया है प्राथमिक शिक्षा निदेशक के द्वारा। और इसमें बताया गया है कि सिक्स टू एट और वन टू फाइव का काउंसलिंग कब होगा, कहाँ होगा, नियोजन की संख्या कितनी रहेगी, नगर परिषद की संख्या कितनी रहेगी, सारा ए टू जेड बताया गया। तो इस वीडियो में आपको दोस्तों किसी तरह का आप कंफ्यूज नहीं रह जाएगी। वीडियो को अंत तक देखना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में वीडियो को एक लाइक कर देना, क्योंकि दोस्तों आप ही के लिए जो है ताज़ा अपडेट लाया जाता है। तो दोस्तों आइए इस न्यूज़ को पढ़ते हैं। देख लीजिए यहाँ पर लिखा हुआ है, दिनांक पाँच सात दो हज़ार इक्कीस को वर्ग सिक्स टू एट के लिए काउंसलिंग हेतु नियोजन इकाई, यानी जो आज पाँच तारीख को जो काउंसलिंग होगा वो पाँच तारीख को सिक्स टू एट का होगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए नगर निगम नियोजन इकाई की जो संख्या रहेगी वो दो रहेगा, नगर परिषद नियोजन इकाई तेईस रहेगा और नगर पंचायत पंचायत नियोजन। तो दोस्तों आपको समझ में अगर नहीं आ रहा है तो आप ज़रूर कमेंट करना, आपका जवाब जो है मिल जाएगा। ये कहने का मतलब ये है कि दोस्तों यहाँ पर जो पूरे बिहार में जो सिक्स टू एट का काउंसलिंग होगा वो दो नियोजन इकाई पर किया जाएगा, जो कि पाँच तारीख को होगा। और नगर परिषद नियोजन इकाई जिसमें तेईस, इसकी संख्या जो है तेईस रहेगी। नगर पंचायत नियोजन इकाई इसमें फोर्टी नाइन की संख्या रहेगी, जो पाँच तारीख को सिक्स टू एट का कराना है। अब दोस्तों आगे देख लीजिए जो छः तारीख को किया जाएगा, जिसमें वन टू फाइव के लिए काउंसलिंग हेतु नियोजन इकाई। तो यहाँ पर नगर निगम नियोजन इकाई की संख्या भी इसमें जो है सेम है और नगर परिषद नियोजन इकाई तेईस है, नगर पंचायत नियोजन इकाई फोर्टी नाइन है। दोनों की संख्या दोस्तों देख लीजिए सेम है, वन टू फाइव और सिक्स सिक्स टू एट, जिसमें दोस्तों पाँच तारीख को सिक्स टू एट का होना है और छः तारीख को वन टू फाइव का होना है। अब दोस्तों आगे देख लीजिए सात सात दो हज़ार इक्कीस को, जिसमें सिक्स टू एट के लिए काउंसलिंग है तो नियोजन इकाई प्रखंड नियोजन इकाई की जो संख्या रहेगी वो 115 प्रखंड नियोजन इकाई में काउंसलिंग होगा, जो कि सात तारीख को सिक्स टू एट का होगा। और यहाँ पर आठ तारीख को जो आयोजित किया जाएगा वन टू फाइव का किया जाएगा, जिसमें प्रखंड नियोजन इकाई की जो संख्या रहेगी वो 115 की रहेगी। और बारह सात दो हज़ार इक्कीस को वर्ग वन टू फाइव के लिए काउंसलिंग है तो नियोजन इकाई की जो रहेगी वो देख लीजिए पंचायत संभावित यहाँ पर छः हज़ार एक सौ पचहत्तर और ब्रैकेट में लिखा हुआ है 309 पंचायत अस्तित्व समाप्त होने के कारण। तो यहाँ पर दोस्तों कुल मिलाकर देख लीजिए साफ ये क्लियर अब साफ हो जाना चाहिए। ये प्राथमिक शिक्षा निदेशक के द्वारा अभी अभी ये लेटर को जो है प्रकाशित किया गया है। आप देख लीजिए यहाँ पर प्राथमिक शिक्षा निदेशक बिहार शिक्षक बहाली पिक्चर क्लियर पिक्चर यानी यहाँ पर साफ कर दिया गया है कि किस नियोजन इकाई यानी कि उसकी संख्या कितनी रहेगी, अब कहाँ कहाँ पर नियोजन इकाई लगने वाला है। तो यहाँ पर साफ हो गया है कि अब कहाँ पर होगा। अब जो है इसकी स्थान भी आपको पता चल ही जाएगा तुरंत। तो इस अपडेट में दोस्तों फिलहाल इतना ही। ऐसे खबर के लिए आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तमाम तरह का अपडेट जो है आपको मिल रही है।